बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर, उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह vitamin c serum बना सकते हैं। आपने बहुत सी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन आज मैं आपको डिफरेंट तरीके से vitamin c serum बनाना सिखाऊंगी। अगर आप इस तरीके से बनाकर यूज़ करते हैं तो आपको इसके बहुत फ़ायदे होंगे और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम लेंगे एक ऑरेंज। ऑरेंज आपके पास बिल्कुल फ्रेश और जूस से भरा हुआ होना चाहिए। अब हम इसे अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे। ऑरेंज के बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये कुदरती तौर पर vitamin c से भरपूर होता है। ये हमारी स्किन को निखारता है और हमारी स्किन को फेयर करता है। अब हम यहाँ पर एक लेमन लेंगे। लेमन भी कुदरती तौर पर vitamin c से भरपूर होता है। ये हमारी स्किन को निखारने के साथ साथ हमारी डैमेज स्किन लेयर को रिमूव करता है और हमारी स्किन पर जो रिंकल होते हैं उसे भी रिमूव करता है और हमारी स्किन को निखारता है और फेयर करता है। अब हम इसे भी अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे। तो ये देखें, यहाँ पर हमने लेमन को भी अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया है। अब हम ग्लास कंटेनर लेंगे और लेमन और ऑरेंज के छिलकों को इसके अंदर डाल देंगे। ये रेमेडी आपने सिर्फ़ और सिर्फ सात दिन के लिए रेगुलर यूज़ करनी है। सात दिन के अंदर अंदर आपको इसके पॉजिटिव रिज़ल्ट मिलेंगे। ऑरेंज के छिलकों को हमने ग्लास कंटेनर के अंदर डाल दिया है। अब हम यहाँ पर लेमन के छिलकों को भी ग्लास कंटेनर के अंदर डाल देंगे। इस वीडियो को बनाने के साथ साथ मैं आपको बताती चलूँ कि आपने इसे डायरेक्ट फ्लेम पर नहीं पकाना, क्योंकि कुछ लोग इसे डायरेक्ट फ्लेम पर पकाते हैं, जिसकी वजह से इसके माइक्रो न्यूट्रॉन जल जाते हैं और हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल अगर आप इसे हफ्ते के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इसमें हाफ़ कप के करीब आलमंड ऑयल ऐड कर सकते हैं। अगर आपने इसे महीने के लिए स्टोर करना है तो आप ऑयल की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इस रेमेडी को सिर्फ़ और सिर्फ सात दिन के लिए रेगुलर यूज़ करके देखें, आपको इसके बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलेंगे। अब हम सॉस पैन में पानी लेकर इस कंटेनर को पानी के अंदर रख देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। जब पानी में बॉयल आना शुरू हो जाएगा तो हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसे 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो ये देखें, यहाँ पर पानी में बॉयल आना शुरू हो गया है और हमने फ्लेम को लो कर दिया है। तो यहाँ पर हमने इसे 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से हिलाएंगे और इसका ढक्कन बंद करके इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर दो दिन के लिए रख देंगे। दो दिन आपने बिल्कुल इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर पड़ा पड़ा रहने देना है और दो दिन के बाद हम इसे उठाएंगे और स्टेनर की मदद से स्टेन कर लेंगे।
ये रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त है, एक दफ़ा आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको इसके बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलेंगे और आपका चेहरा खूबसूरत, नरम मुलायम और बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। तो ये देखें इसका कितना ज़बरदस्त कलर आ गया है। ये हमारा vitamin c serum बनकर रेडी है। क्योंकि हमने इसे डायरेक्ट फ्लेम पर नहीं पकाया, इसलिए ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अब हम इसे अच्छी तरह से स्टेन करके स्प्रे बोतल में डाल देंगे। अब मैं इसे आपको अपने हाथ पर लगाकर इसका रिज़ल्ट चेक करवाती हूँ। तो आपने इस रेमेडी को रात को सोने से पहले अपने फेस पर अप्लाई करना है। अगर आप दिन के वक्त लगाना चाहते हैं तो आपने दिन के वक्त अपने फेस पर लगाने के बाद डायरेक्ट धूप में नहीं जाना। तो ये थी हमारी आज की होममेड नेचुरल रेमेडी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।